मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dharmendra academy में। उम्मीद करता हूं मित्रों जो आपकी तैयारी है बेहतर चल रही होगी और आपकी तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए हम लेकर आए हैं जो शॉर्ट फॉर्म है, यानी पी मोस्ट है, सॉफ्ट है, S O P T, N P G L है, एस एस ए है आदि। इन सभी के एग्जाम में कम से कम दो प्रश्न इनके पूरा नाम यानी शॉर्ट फॉर्म दी होती है, उनका पूरा नाम लिखने को आता है। तो आप हिंदी में पूछे जाए या इंग्लिश में पूछे जाए, सभी को हम आप कवर करेंगे और इस वीडियो के द्वारा आप कम से कम दो अंक निश्चित आपके पक्के हो जाएंगे मित्रों। सिर्फ एक नज़र देखने से, यानी सिर्फ एक नज़र देख भर इस वीडियो को देखने से आपके दो अंक निश्चित पक्के होंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें, क्योंकि यह वीडियो सिर्फ शॉर्ट फॉर्म के लिए है, यानी जितनी भी आपके शॉर्ट फॉर्म है हमने इस वीडियो में सभी शॉर्ट फॉर्म को कवर किया हुआ है मित्रों, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से आपको लगभग दो अंक अर्जित करने में आपके लिए सहायता करेंगे मित्रों। और काफ़ी मित्रों के कह रहे हैं कि आप सर बीटीसी द्वितीय सेमेस्टर यानी सेकंड सेमेस्टर के नोट्स दीजिए, तो देखो उन मित्रों को मैं सूचित करना चाहता हूं कि प्रेजेंट में जो आपके पास नोट्स हैं या जो भी आप बुक से तैयारी कर रहे हैं आप उन्हीं से तैयारी करें, उसे जितना है आपके पास उसे रिवाइज करने की कोशिश करें मित्रों। क्योंकि अगर मैं यहाँ से नोट्स तो आपको प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन आप भ्रमित हो जाओगे, क्योंकि इधर से जो, जो मेरे दिए हुए हैं उन्हें नोट्स को पढ़ोगे या जो बुक्स है आप उन नोट्स से पढ़ोगे तो आपका जो दिमाग है वो कन्फ्यूजन में चला जाएगा मित्रों। इसलिए बेहतर यही होगा कि जो अपने पास है आप उसे रिवाइज करें, क्योंकि जो है उसे रिवाइज करें। इधर उधर अगर आपने इस समय यानी एग्जाम के टाइम में आप इधर उधर जाओगे तो जो आपके माइंड में है वो यानी प्रश्न वो सेट नहीं हो पाएंगे और आप कन्फ्यूजन की स्थिति में रहेंगे मित्रों। इसलिए मेरा सुझाव यही है कि आप जो है आपके पास आप उसे तैयारी करें और अगर नोट्स की ज़्यादा ज़रूरत है तो हम उसे भी प्रोवाइड कर देंगे मित्रों। जैसा कि आपको और मित्रों आप सभी यूपी टेट की तैयारी के लिए एक से बीस पार यूपी टेट की टैगलाइन है अपनी अकेडमी की, और इसके लिए हम यूपी टेट यानी प्राइमरी लेवल के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टेट प्राथमिक स्तर वन टू फाइव के लिए इंग्लिश की बुक शीघ्र ही लॉन्च हो रही है Dharmendra Academy द्वारा। तो मित्रों अगर आप में से कोई भी इस पुस्तक को नहीं खरीद पाता है तो आप हम अकेडमी से हमसे आकर ले सकते हैं। अगर आपसे कोई भी ऐसा शिक्षक साथी है जो इन पुस्तकों को नहीं खरीद सकता है, यानी मैथ की, साइकोलॉजी की, यानी प्राइमरी लेवल के ईवीएस की सभी पुस्तकों को अलग-अलग लंच हो रही है। तो प्रेजेंट में जो लंच हो रही है मित्रों वो इंग्लिश की है, इसके बाद मैथ के भी अभी रीडिंग प्रूफिंग चल रही है काम, और इसके बाद साइकोलॉजी आपकी, इसी तरह आपकी जितने भी ईवीएस यानी प्राथमिक स्तर के लिए सभी पुस्तकें लंच हो रही हैं और जल्दी से ही आप इसे मार्केट में आ जाएगी एक या दो दिन में, तो आप इसे खरीद सकते हैं। अगर आप में से कोई शिक्षक साथी नहीं खरीद पाता है तो आप अकेडमी से यहाँ ले सकते हैं, निःशुल्क ले सकते हैं मित्रों। और इसकी विशेष ये बात है कि ये इसमें आपको इस लैंग्वेज को यानी इंग्लिश की इस लैंग्वेज को आपको प्रयोग गया है कि आपकी सरल भाषा में आप इसे अच्छी तरीके से समझते हैं और एररलेस है मित्रों। और इसमें से लगभग पुराने आठ ईयर्स के लगभग प्रश्नों को हमने संकित किया है और लगभग चार से पाँच सेट आपको प्रैक्टिस सेट लगाए हुए हैं और सभी प्रश्नोत्तरों की जो हैं हमारे, उनको व्याख्या स्पष्ट रूप से सरल भाषा में की गई है मित्रों, इसलिए मार्केट में आने वाली है, आप शीघ्र से खरीद सकते हैं, क्योंकि इस बार यूपी टेट बार इस बार यूपी टेट में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे हम और ना ही एक भी अंक कम लेनेंगे। तो इसीलिए 120 पार टैगलाइन के साथ जल्दी और अपने परिवार को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप ही का परिवार है मित्रों ये। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि DPEP एग्जाम में पूछा जाता है कि DPEP का पूरा नाम लिखिए या DPE की फुल फॉर्म लिखिए। तो मित्रों इस इन यानी फुल फॉर्म वाले प्रश्नों में से लगभग आपको दो से एक से दो प्रश्न या दो से तीन प्रश्न देखने को मिलेंगे, या तो आपके बहुविकल्पी में देखने को मिल जाएंगे, अदरवाइज आपको अति लघु उत्तरीय में तो एक से दो प्रश्न देखने को मिलेंगे ही, और लघु उत्तरीय में कभी कभार भी यह प्रश्न डाल देते हैं। इसलिए जो DPE है इसका पूरा नाम होता है डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम, यानी डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम। और ये इसका प्रारंभ हुआ था, कभी कभार क्या होता है इसकी प्रारंभ की डेट पूछ ली जाती है मित्रों। तो इसकी जो प्रारंभ की डेट है वो उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी प्रारंभ हुआ था, इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, और 2009 में इसे सर्व शिक्षा अभियान यानी SSA से जोड़ दिया गया। अगर इसका हिंदी में ही हम नाम देखें तो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम। और इस कार्यक्रम की भारत सरकार का जो कल कभी कभार क्या होता है एक नंबर यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में कुल खर्च के आंकड़े पूछ लिए जाते हैं। तो इस यानी जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम को जो कुल खर्च करने का आंकड़ा है सरकार का वो लगभग 40 करोड़ है, जिसमें ते-, तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत सिविल कार्य के लिए खर्च किया जाएगा और छः प्रतिशत लगभग प्रबंधन के लिए खर्च किया जाएगा, और शेष उसकी जो शिक्षा की गुणवत्ता एवं विकास के लिए इसका खर्च किया जाएगा। यह इसकी योजना है मित्रों DPEP। अगर DPE से कोई भी प्रश्न पूछा जाता है तो मित्रों एक भी प्रश्न छूटना चाहिए नहीं चाहिए, क्योंकि क्लासेज पर नोट्स और इस तरह की क्लासेज चलाई जा रही हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी हैं। अगर आपको क्लासेज पसंद आ रही हैं और आप अगर अब कुछ और नया टॉपिक चाहते हो तो मित्रों हमें कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। नेक्स्ट है SRP। SRP का पूरा नाम लिखिए। प्रश्न पूछा जाएगा कि SRP का पूरा नाम लिखिए या SRP की फुल फॉर्म लिखिए मित्रों। तो SRP का फुल नाम, फुल फॉर्म है या पूरा नाम है स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम, यानी इसका जो पूरा नाम पूछा जाएगा तो एक अंक में पूछा जाएगा मित्रों, या वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में पूछ लिया जा सकता है। तो स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम है जो कि 3 से 6 वर्ष के बालकों हेतु चलाया गया है। और यह विद्यालय शिक्षा, अगर हिंदी में इसकी बात करें तो विद्यालय शिक्षा की तैयारी कार्यक्रम, यानी विद्यालय से पूर्व, यानी प्राथमिक शिक्षा यानी प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभ प्राप्त करने से पूर्व जो तैयारी होती है, यानी बालक की विद्यालय में आने से पूर्व की तैयारी होती है, उसके तहत इस यानी विद्यालय शिक्षा की तैयारी कार्यक्रम है यह मित्रों। और यह 3 से 6 वर्ष के बालकों हेतु है। कई बार ब-, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में पूछा गया है कि SRP जो कार्यक्रम है वो कितने वर्ष के बालकों हेतु है, तो 3 से 6 वर्ष के बालकों हेतु मित्रों ये कार्यक्रम है। और इस वीडियो में सभी प्रश्न आपको एज इट इज एग्जाम यानी बीटीसी 2019 में देखने को मिलेंगे। एक से दो अंक आपको अवश्य इससे वीडियो से अर्जित होंगे मित्रों, इसलिए वीडियो अंत तक अवश्य देखें। नेक्स्ट है मित्रों, सी एल सी का पूरा नाम लिखिए। तो देखिए कई नाम हैं जो आपको फुल फॉर्म में पूछ लिए जाते हैं। सी एल सी का जो पूरा नाम है कंप्लीट लिटरेसी कंपेजन, यानी इसका जो पूर्ण नाम है कंप्लीट लिटरेसी कंपेजन, जबकि इसका प्रारंभ हुआ था 5 मई उन्नीस सौ अट्ठासी में, यानी इस सी एल सी का, यानी जैसे हम हिंदी में बोलते हैं संपूर्ण साक्षरता अभियान, संपूर्ण साक्षरता अभियान का जो प्रारंभ हुआ था, आरंभ हुआ था वो 5 मई सन 1988 में हुआ था मित्रों। कई बार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में इसकी आरंभ की डेट पूछ ली गई है और इसका पूर्ण नाम तो पूछा ही जाता है। और संपूर्ण साक्षरता अभियान की जो डेट है यानी आरंभ है, प्रारंभ हुआ था 5 मई 1988 को, और इसका जो लक्ष्य रखा गया था 2007 तक, यानी 75% न्यूनतम यानी जो प्राथमिक शिक्षा है सभी को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा से जोड़ना था, इसका कार्यक्रम था। और जो कि कहाँ से शुरू हुआ था कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये एनाकुल, एनाकुल एक गांव गांव है जो कि केरल के या जनपद से प्रारंभ हुआ था, यानी एनाकुल है जो कि केरल की एक जनपद है, वहाँ से साक्षरता अभियान की यानी संपूर्ण साक्षरता अभियान शुरू हुआ था। तो देखिए इससे आपको एज it is कहीं से भी प्रश्न पूछ लिया जाए एग्जामिनर आपको सिर्फ आंसर देना होगा। तो इस वीडियो भर मात्र से यानी कुछ ही समय के ये वीडियो से आपको लगभग 2 से 3 अंक अर्जित करने को मिलेंगे, इसलिए अधिक से अधिक इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें मित्रों। नेक्स्ट है मित्रों, एस एस ए का पूरा नाम लिखिए। तो एस एस ए का पूरा नाम है सर्व शिक्षा अभियान। कई बार एग्जाम में पूछा गया है एस एस ए का पूरा नाम लिखिए, तो कई बार क्या होता है बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। एस एस ए इजी नाम है, सर्व शिक्षा अभियान है, लेकिन फिर भी इसे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। और इसका जो प्रारंभ हुआ था 2001 से इसे प्रारंभ किया गया था, यानी सर्व शिक्षा अभियान को 2001 से प्रारंभ किया गया था और 2010 तक इसका लक्ष्य रखा गया था कि 6 से 14 वर्ष के बालकों हेतु निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के लिए प्राप्त यानी उसके संपूर्ण लक्ष्य को प्राप्त किया जाएगा। आपसे यह भी पूछ लिया जाता है कि एस एस ए के अंतर्गत यानी संपूर्ण लक्ष्य कब तक प्रारंभ करने का लक्ष्य रखा गया था, तो वो 2010 तक रखा गया था मित्रों। नेक्स्ट है N P E G E L का पूरा नाम बताइए। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये इंपॉर्टेंट भी है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है मित्रों। तो इसका जो पूर्ण नाम है national programme for education of girls at elementary level, यानी इसका पूरा नाम है national programme for education of girls at elementary level. इसे हम एन पी ई जी एल के नाम से भी जानते हैं मित्रों, जिसका जो आरंभ हुआ था यानी प्रारंभ हुआ था वो जुलाई 2003 से इसका आरंभ हुआ था। और इस कार्यक्रम योजना का उद्देश्य क्या रखा गया था, यानी जो बालिकाएं बीच में छूटी हुई हैं, प्रशिक्षण प्राप्त नहीं कर पा रही हैं, उनके लिए थे, जैसे अल्पसंख्यक है या अनुसूचित जाति वर्ग की जो बालिकाएं होती हैं उनके लिए यह कार्यक्रम चला गया था, चलाया गया था। यानी जो बालिकाएं हैं वो शिक्षा से वंचित हैं और जो ड्रॉप आउट बच्चे हैं, बालिकाएं हैं, उनके लिए यह कार्यक्रम चलाया गया था, उन्हें शिक्षा से जोड़ने के लिए, उन्हें शिक्षा से जोड़ने के लिए इस कार्यक्रम का जो आरंभ किया गया था वो जुलाई 2003 में आरंभ किया गया था। कई बार एग्जाम में पूछ लिया था कि एन पी जी एल का कार्यक्रम आरंभ हुआ था तो जुलाई 2003 में ऑप्शन ऑप्शन में मिल जाएगा मित्रों।
नेक्स्ट है एस सी ए का पूरा नाम लिखिए। तो देखिए एस सी ए का पूरा नाम है मित्रों स्कूल चलो अभियान। स्कूल चलो अभियान का पूरा नाम यानी शॉर्ट नाम है एस सी ए और पूरा नाम है इसका स्कूल चलो अभियान। हिंदी में भी इसे स्कूल चलो अभियान कहते हैं। और इसका जो प्रारंभ हुआ था यानी स्कूल चलो अभियान की प्रारंभ हुई थी वो जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से इसका आरंभ हुआ था। और इसका उद्देश्य यही था कि सभी बच्चों को स्कूल के प्रति आकर्षित करना था, यानी स्कूली शिक्षा जो प्राथमिक शिक्षा है उसके प्रति आकर्षित करना इसका उद्देश्य रखा गया था। नेक्स्ट है के जी बी वाई का पूरा नाम लिखिए। तो के जी बी वाई का पूरा नाम है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना, यानी कस्तूरबा बाल गांधी बालिका योजना के जी बी वाई का पूरा नाम है। हिंदी में भी इसे यही कहते हैं कस्तूरबा गांधी बालिका योजना। और इसका जो प्रारंभ हुआ था वो जुलाई 2004 से इसका आरंभ हुआ था। और कस्तूरबा बालिका जो गांधी बालिका योजना थी, जो कि ग्रामीण क्षेत्रों के जो उत्कृष्ट बालक होते हैं, जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं, बालिकाएं होती हैं, उनके लिए इस योजना को प्रारंभ किया था। और शुरुआत में लगभग 75 विद्यालय इसके खोले गए थे मित्रों। नेक्स्ट है एन सी एफ का पूरा नाम लिखिए। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जैसे एन सी एफ 2005, तो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क इसका पूरा नाम होता है। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, जैसे हम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के इसे नाम से भी जानते हैं हिंदी में अगर इसे। इसी तरह आगे है N C T E, N C F T E का पूरा नाम लिखिए। कई बार एग्जाम में पूछा गया है N C F T E का पूरा नाम लिखिए। तो देखिए N C F T E का पूरा नाम है national curriculum framework teacher education, यानी national curriculum framework teacher education, जो कि एन सी एफ टी ई का पूरा नाम है। और यह 2009 के नाम से जानी जाती है, यानी N C F T E 2009 में इसका आरंभ हुआ था। अगर इसी का हिंदी में नाम लिख देखेंगे तो हम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या संरचना शिक्षक शिक्षा, यानी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या संरचना शिक्षक शिक्षा इसका हिंदी में पूर्ण नाम है मित्रों। नेक्स्ट है मित्रों ओ बी, ओ बी या इसे ओ बी बी के नाम से भी जानते हैं। कई बार एग्जाम में पूछा गया है ओ बी और ओ बी बी का पूरा नाम लिखिए। तो ओ बी बी को बोलते हैं हम operation black board, operation black board Hindi में भी इसे ही बोलते हैं ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। और इसका जो आरंभ हुआ था जो उन्नीस सौ सतासी यानी लगभग छियासी सतासी में से आरंभ हुआ था। और इसके उद्देश्य रखा गया था यानी जो प्राथमिक शिक्षक थे उनके शिक्षण कार्य में जो मूलभूत आवश्यक सामग्री थी, जैसे चौक है, डस्टर है, मैथ किट है आदि, इन सभी को मूलभूत जो सामग्री थी उसे उत्पन्न यानी उनके लिए मुहैया कराना इसका उद्देश्य रखा गया था मित्रों। नेक्स्ट है जो कि काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट है, पी मोस्ट का पूरा नाम लिखिए। कई बार एग्जाम में आया हुआ है। पी मोस्ट का पूरा नाम है programme for mass orientation of school teachers, यानी इसका नाम है पूर्ण रूप programme for mass orientation of school teachers. P MOST का पूर्ण रूप है, जिसे हम पी मोस्ट के नाम से भी जानते हैं। अगर हिंदी में हम कहें तो सेवारत अध्यापकों का विस्तृत अभिविन्यास कार्यक्रम, यानी जो विद्यालय में शिक्षण शिक्षण कार्य प्रारंभ कर रहे हैं यानी शिक्षण कार्य कर रहे हैं उनकी प्रशिक्षण के यानी उनके विकास के लिए, उन्हें शिक्षण कार्य को और प्रभावी बनाने के लिए उनको सेवारत शिक्षण प्रशिक्षण प्रदान करना इस कार्यक्रम का उद्देश्य रखा गया था मित्रों।
नेक्स्ट है एस ओ पी टी, जिसे हम सॉफ्ट के नाम से भी जानते हैं, यानी सॉफ्ट का पूरा नाम या एस ओ पी टी भी कहते हैं। तो special orientation for primary teachers, इसका पूरा नाम है सॉफ्ट का, एस ओ पी टी का, special orientation for primary teacher, जिसे हम सॉफ्ट के नाम से कहते हैं। और इसका जो आरंभ हुआ था वो उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे हुआ था। अगर इसी का हिंदी में नाम पूछ लिया जाता है मित्रों तो प्राथमिक शिक्षकों का विशेष अनुस्थापन कार्यक्रम था, यानी जो हमारा था सॉफ्ट था वो क्या था, प्राथमिक शिक्षकों का विशेष अनुस्थापन कार्यक्रम था। नेक्स्ट है बीईपी का पूरा नाम लिखिए। कई बार एग्जाम आया हुआ है मित्रों बीईपी का पूरा नाम, तो इसका पूरा नाम है बेजु-, बेसिक एजुकेशन प्रोजेक्ट। क्या नाम है इसका पूरा? बेसिक एजुकेशन प्रोजेक्ट इसका पूर्ण रूप है। और इसे आरंभ किया गया था 5 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से ये प्रभावी हुई थी, जिसे हम हिंदी में बेसिक शिक्षा परियोजना बोलते हैं। बेसिक शिक्षा परियोजना के अंतर्गत यानी प्राथमिक विद्यालय के सभी प्रबंधन, खर्च आदि इन सभी को उद्देश्य रखा गया था। और प्राथमिक विद्यालय यानी शिक्षक के लिए प्रशिक्षण कार्य भी बेसिक शिक्षा की परियोजना के अंतर्गत ही आते हैं मित्रों। तो इस योजना के अंतर्गत आपको तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो होगी, क्योंकि इस बार आप देखने देख रहे हैं कि इसमें सभी शॉर्ट ट्रिक्स के अपनाया हुआ है, यानी सभी इसको शॉर्ट ट्रिक्स हैं जो शॉर्ट नेम्स हैं उनको पूर्ण रूप से बताया गया, जो कि आपके लिए 2 से 3 अंक अर्जित करने में महत्वपूर्ण साबित होंगे मित्रों, इसलिए इसे अधिक से अधिक शेयर करें। नेक्स्ट है मित्रों ई सी सी ई का पूरा नाम लिखिए। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि ई सी ई सी का पूरा नाम लिखिए और रिपीट भी हो रहा है, रिपीट टू रिपीट हो रहा है मित्रों। तो इसका पूरा नाम है early child care education programme, यानी ई सी सी ई का जो पूरा नाम है early child care education programme है, जिसे हम ई सी सी ई के नाम से भी जानते हैं। अगर इसका इस तरह नाम पूछ लिया जाता है कि ई सी सी का पूरा नाम बताइए या early child care education programme का शॉर्ट नाम बताइए, तो आप इसे ई सी सी यानी किसी भी तरह से आप बता सकते हैं। नेक्स्ट है सी एल पी का पूरा नाम लिखिए। तो देखिए सी एल पी का पूरा नाम है मित्रों child labour project. Child labour project जो कि सी एल पी का पूरा नाम है, जिसे हम हिंदी में बाल श्रम परियोजना भी कहते हैं। और बाल श्रम परियोजना जो कि सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत यानी 14 अगस्त उन्नीस सौ सतासी को कैबिनेट द्वारा बाल श्रम नीति को मंजूरी मिल गई थी। कई बार एग्जाम में पूछा गया कि बाल श्रम को जो नीति थी लागू उसे कब मंजूरी मिली थी, तो आपको याद रखना है सातवीं पंचवर्षीय योजना जो कि, और इसे 2010 तक बाल श्रम को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया था, जो कि नौवीं पंचवर्षीय योजना में था, यानी नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सतानवे दो हज़ार दो। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि बाल श्रम परियोजना है तो वो नौवीं पंचवर्षीय योजना में भी आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट है एम डी एम एस का पूरा नाम लिखिए। तो देखिए एग्जाम में पूछा गया जाता है, जाता है कि आप एम डी एम एस का पूरा नाम लिखिए, तो इसका पूर्ण रूप है मिड डे मील स्कीम, यानी मिड डे मील स्कीम इसका पूरा नाम है मित्रों, मिड डे मील स्कीम, जिसे हम हिंदी में मिड डे मील योजना भी कहते हैं। और कई बार एग्जाम में यह पूछा गया कि मिड डे मील योजना कब प्रारंभ हुई थी, तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे से इसका आरंभ हुआ था और इसका आरंभ करने का एकमात्र उद्देश्य था कि जो यानी प्राथमिक विद्यालय में बच्चों का शत प्रतिशत प्रवेश यानी ठहराव करना इसका मुख्य उद्देश्य रखा गया, लेकिन आगे चलकर इसे पोषण आहार के रूप में इसे चेंज कर दिया गया। नेक्स्ट है मित्रों, एनसीईआरटी का पूरा नाम लिखिए। एनसीईआरटी का पूरा नाम लिखिए। अगर यहीं पर यह पूछा जाता है कि एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी, तो एक की स्थापना 1 सितंबर 1961 में हुई थी और इसका जो पूरा नाम है राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, जो कि एनसीईआरटी का पूर्ण रूप है। तो उम्मीद करता हूं मित्रों यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी। अगर यह वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसे अधिक से अधिक सभी शिक्षक साथियों के साथ, यानी जितने भी हमारे भाई बहन बंधु प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं सभी को करेंगे, शेयर करेंगे अधिक से अधिक। नमस्कार मित्रों।